So under the topic of equality and equity, now we are discussing an inclusive learning environment, experiences and resources. Uh, जब हम इंक्लूसिव लर्निंग की बात करते हैं तो इसका मतलब ये है कि हर तरह के बच्चे, हर तरह की सलाहियत रखने वाले, अगर किसी को कोई डिसेबिलिटी है और इस तरह के सब बच्चे मिलजुल के एक ही जगह पे सीखें, इस तरह से सीखें कि सबको फैसिलिटेट किया जाए और सबकी सलाहियतों को बेहतर से बेहतर इस्तेमाल में लाया जाए। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, we put resources in context. जहाँ पे वो बच्चे हमारे इर्द गिर्द हैं, जिस तरह की उनकी ज़रूरियात हैं, जो इक्विपमेंट उनको चाहिए वो हम वहाँ पे मुहैया करते हैं। वो सारी चीज़ें देखते हैं कि किसी को किस चीज़ की ज़रूरत है। मसलन कमरे में चढ़ने के लिए अगर वो सीढ़ी नहीं चढ़ सकता तो वहाँ स्लोप होती है, और अगर इस तरह के टॉयज़ हैं जो इस तरह के बच्चे हमारे पास के जिनको आ, सादा टॉयज़ की ज़रूरत है, जिनके कॉर्नर्स ना तेज़ हों, वो मुंह में ना डालें, तो इस तरह का टॉयज़ उनको दिए जाएंगे जो ज़्यादा हार्मफुल ना हो। और फिर अगर कोई विजुअल एबिलिटी है या ऑडिबल एबिलिटी है तो वो हम देखते हैं कि भाई इनको आलात मयस्सर हैं या नहीं, क्या हम उनको उस तरह से करके बता रहे हैं या नहीं। कोई बच्चा कम सुनता है तो उसके करीब जाके बात करेंगे, कम दिखता है तो उसको उसका ग्लासेस वगैरह इस्तेमाल करने में फैसिलिटेट करेंगे। सो हम चाहते हैं कि हर बच्चा देखे कि वो हर चीज़ देख सकता है जो आप उसको बता रहे हैं, और ये कि वो अपनी मर्ज़ी से जिस तरह से मूव करना चाहता है क्या वो मूव कर सकता है। अगर कोई बच्चे व्हील चेयर्स पे हैं तो उनके लिए रास्ता छोड़ा जाएगा ताकि वो अपनी व्हील चेयर को मूव कर सकें, और अगर उसको कोई और फिज़िकल एड चाहिए तो वो भी हमें उसको प्रोवाइड करना है। हम चाहते हैं कि आपकी क्लास में जिस तरह सारे बच्चे हैं उनमें जिस जिसको जिस जिस चीज़ की ज़रूरत है वो उसको मुहैया किया जाए ताकि उसकी लर्निंग में कोई बैरियर या हिंड्रेंस ना आए। सो इंक्लूसिव प्ले रिसोर्सेज भी होते हैं जहाँ पे बच्चे मुख्तलिफ़ तरह की ऐसी चीज़ें हम उनको मुहैया कर सकते हैं कि जिसमें अपनी मर्ज़ी का वो खेल खेल सके, जितनी चीज़ों से वो खेल सकते हैं। इसके लिए स्पेशल प्रोग्राम्स भी ऑफ़र किए जाते हैं जहाँ पे उनके लिए ख़ास फैसिलिटीज़ होती हैं ताकि जो बच्चे किसी भी तरह से डिसेबल हैं या स्पेशल हैं या किसी ख़ास ग्रुप से ताल्लुक़ रखते हैं जिनको किसी ख़ास इक्विपमेंट की ज़रूरत है तो वो हम उनको मुहैया कर सकें। सो अनफेमिलियर रूटीन्स जो हैं प्ले के सिलसिले में उनको अवॉइड करना है, क्योंकि देखिए अगर फ़र्ज़ करो एक बच्चा विजुअली इम्पेयर्ड है या वो कम देखता है तो आप उसको अचानक एक ऐसी सिचुएशन में लाएंगे जहां उसको बारीक से देखना पड़े या दूर से देखना पड़े और उसको कोई फैसिलिटी नहीं है, उसके लिए मुश्किल हो जाएगा। और अगर सब उसके करीब जाके बात करते हैं, आप दूर से कुछ उसको कन्वे करना चाहते हैं।
वो इशारों की ज़बान समझता है, आप उसको बोल के समझाना चाहते हैं, ऐसी चीज़ें उनके लिए मसला बन सकती हैं। तो हमने कोशिश करनी है कि जो उनकी नॉर्मल लाइफ की रूटीन्स हैं उनको हम डिस्टर्ब ना करें, जिस तरह वो सीखते हैं उसी तरह हमने उनको सिखाना है। फिर देखिए कि outdoor learning and physical activity, अब ये भी सब बच्चों का हक है ना कि वो क्लासरूम से बाहर जाएं, खेलें कूदें और जहाँ जहाँ जो जो कुछ वो कर सकते हैं। अगर अब सारे बच्चे बाहर चले गए और व्हील चेयर वाला बच्चा वहीं मौजूद है तो उसको तो अच्छा नहीं लगेगा, तो उसके लिए हेल्पर होना चाहिए जो उसके साथ ले जाए। बहुत बेहतर है कि आप उसके क्लासमेट्स को सिखाएं कि जब सब बच्चे बाहर जा रहे हों तो उस बच्चे को भी उनके साथ बाहर जाना है, और वो सब इस बात की जिम्मेदारी लें और खुशी खुशी लें कि आओ भाई हम अपने दोस्त को भी साथ लेके जाएंगे, ताकि उसको लगे ना कि वो अलग है या लोगों से मुख्तलिफ है या कमतर है। Then experiences for creativity, हर बच्चा चाहे वो कम सलाहियत रखता है चाहे वो ज़्यादा सलाहियत रखता है, वो क्रिएटिव तो होना चाहता है, वो भी कुछ नया करना चाहता है, कुछ नया सीखना चाहता है। तो हमारी कोशिश ये होनी चाहिए कि उनको भी उनके वसाइल दिए जाएं। अगर वो पेपर से क्रिएट कर सकते हैं, वो कोई चीज़ बना सकते हैं, या कुछ टॉयज़ उनके लिए ज़्यादा इंटरेस्टिंग है जिनसे वो कुछ क्रिएट करना चाहते हैं, वो कुछ सुनाना चाहते हैं। आ, हमने अक्सर देखा होगा जो बच्चे विजुअली इम्पेयर्ड होते हैं वो चूँकि साउंड्स को बहुत तवज्जो देते हैं, उनकी सारी सेंसेस जो हैं वो साउंड्स पे एकदम से कन्वर्ज कर रही होती हैं, तो वो गा के पढ़ना, सुनाना, दुआ करना, तलावत करना पसंद करते हैं, नज़म पढ़ना पसंद करते हैं। तो आप उनको बताएं कि वो पढ़ के सुनाएं सब बच्चों को, और फिर जब सारे बच्चे उसकी तारीफ़ करेंगे तो उनको बड़ी खुशी महसूस होगी कि वो भी बड़ा कुछ कर सकते हैं। So enthusiasm for arts and crafts, जो कुछ आर्ट एंड क्राफ्ट में बाकी कर रहे हैं उनको भी इन्वॉल्व किया जाए ताकि वो खुशी भी, उससे भी वो महरूम ना रह जाएं, वो भी उन्हें मिले। तो आप कोशिश ये करेंगे कि जिन चीज़ों से वो कंफर्टेबल हैं, जो उनको पसंद हैं, वो चीज़ें हम उनको दें, ना कि हम दूसरे बच्चों की तरह की चीज़ें उनके सामने रख के कहें अच्छा भाई ठीक है आप भी खेल सकते हैं। नहीं, हमें इक्विटी का ख्याल रखना होगा, जिसको जिस चीज़ की ज़रूरत है हमें वो उसे देनी है। And then the craft of cooking, सब बच्चों को खाना पकाना बड़ा पसंद है क्योंकि वो अपनी माओ को देखते हैं घरों में, तो उनका भी दिल चाहता है कि वो कुकिंग वगैरह करें। तो आप हर तरह के बच्चे को इस तरह की छोटी छोटी सेहतमंद एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व करें ताकि वो कुछ पहले ख़ुद से बनाएं, फिर मिल बैठ के खाएं, तो एक अच्छी रिवायत जन्म देगी, एक साथ बैठ के खाना और एक साथ बैठ के पकाना। ऐसी बहुत सी सरगर्मियाँ हो सकती हैं जिनके ज़रिए हम बच्चों के अंदर एक ग्रुप और ग्रोही जो सलाहियतें हैं वो पैदा कर सकते हैं।